नमस्कार, स्वागत है आपका ABPLIVE में। इस वक्त मौजूद हैं हम अलीगढ़ में। 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले आरएलडी के द्वारा पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है, जिससे 2024 के लोकसभा चुनावों को और भी ज़्यादा मजबूत बनाया जा सके, यानी कि मजबूती पैदा की जा सके और जो पदाधिकारी हैं उनका मनोबल बढ़ाया जा सके। मेरे साथ मौजूद हैं ब्रज क्षेत्र के उपाध्यक्ष, पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष और प्रदेश महासचिव, यानी कि आधा दर्जन से ज़्यादा आरएलडी के पदाधिकारी मेरे साथ मौजूद हैं। 2024 का लोकसभा चुनाव किस तरीके का रहेगा और पदाधिकारियों की जो नियुक्ति हुई है वो 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले ही क्यों हुई है, इन सारी बातों को जानेंगे। सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात मैं आपको बता दूं, भारतीय जनता पार्टी का आरएलडी से गठबंधन है। आरएलडी मजबूती के साथ भारतीय जनता पार्टी को चुनाव लड़ा रही है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की अगर बात कही जाए तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आरएलडी का गढ़ माना जाता है। वहीं अगर मिनी छिपरौली की बात कही जाए तो अलीगढ़ क्षेत्र को मिनी छिपरौली कहा जाता है। इन सारी बातों को दरकिनार रखते हुए सारी चीज़ें जानेंगे मजबूती के साथ, किस तरीके से चुनाव लड़ा जाएगा, कौन सी वो मजबूती जो प्रक्रिया है वो आरएलडी के द्वारा अपनाई जाएगी। क्या नाम है आपका?
सुरेंद्र सिंह। मैं ब्रज क्षेत्र का उपाध्यक्ष हूँ और इस पार्टी में उन्नीस सौ बयासी से मैं कार्य कर रहा हूँ। युवा लोक दल का पहले अध्यक्ष रहा मैं ज़िले का, उसके बाद मैं महासचिव के पदों पर रहा हूँ, विभिन्न पदों पर। अब 2023 में मुझे उपाध्यक्ष ब्रज क्षेत्र का पदभार दिया है और वो कार्य कार्य करने में हम कार्य कर रहे हैं। और चौबीस राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत सिंह ने जो का जो गठबंधन किया है भारतीय जनता पार्टी के साथ, वो बहुत ही सराहनीय किया है। लोगों में बहुत ही चर्चा है कि ये अच्छा किया, किसानों का भला भी होगा, मजदूरों का होगा, कमेरों का होगा, सबका भला होगा इस गठबंधन से। और हमारा गठबंधन पहले जो था चौबीस से पहले samajwadiparty से राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत सिंह के साथ, वह उसमें धोखाधड़ी राष्ट्रीय अध्यक्ष सपा के जो है Akhilesh Yadav ने की। क्यों कि उन्होंने जो है पार्लियामेंट में छः सीटें दे रहे थे, छः में उन्होंने कहा चार समाजवादी के संबल पर लड़ेंगे, संबल लोकदल का होगा, लेकिन प्रत्याशी हमारे होंगे। सिर्फ दो सीटें हमारी मिल रही थी और हमें दो के लिए कह दिया था कि दो लड़ेंगे। तो अब ये सोच के दूसरा एक और गठबंधन ने जो है भारतीय जनता पार्टी सरकार ने, मोदी जी ने एक बहुत ही बड़ा काम किया जो चालीस साल में कांग्रेस शासन नहीं कर पाया, कांग्रेस ने नहीं किया। वह हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देकर हमारे सबके किसानों के दिल, दिल जीत लिए हैं। और लिहाजा इसमें अब भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन का प्रत्याशी हो चाहे लोकदल का प्रत्याशी हो, भारी बहुमतों से जिताने का काम राष्ट्रीय लोकदल कर रहा है। दूसरे, इन्होंने धोखाधड़ी माठ क्षेत्र में पिछले विधानसभा के चुनाव में 2022 में की, माठ क्षेत्र से विधायक के लिए संबल दे दिया गया, हमारे नौ नौ बार को, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने सपा का प्रत्याशी उतार दिया और सपा सपा हारने का मुंह देखना पड़ा। तो ये समाजवादी पार्टी धोखेधड़ी वाली पार्टी है, इससे सचेत रहना है और कोई भी कार्यकर्ता समाजवादी के साथ कोई भी अब नहीं है, सिवाय भारतीय जनता पार्टी के साथ सभी कार्य कर रहे हैं लोग, चाहे छोटा कार्यकर्ता हो चाहे बड़ा हो, सब मन से काम कर रहे हैं।
ये बताइए, 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले ही अलीगढ़ में आधा दर्जन से ज़्यादा नए पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है, तो क्या वो वजह रही जो 2024 के चुनाव से पहले ही पद नियुक्ति की गई है?
2024 में जो अब पद दिए जा रहे हैं वो कार्य बहुत दिनों से कर रहे हैं, जो कार्यकर्ता हैं उनको भी एक मौका मिलेगा काम करने का और उन्हें काम करने के लिए समय दिया गया है और का, जो है कार्य भी वो लोग कर रहे हैं। काफ़ी दिन से थे जो है मेंबर थे, उसमें काम भी कर रहे थे, लेकिन अब पद देने के बाद वो अपना कार्य ज़्यादा सुचारू रूप से ढंग से करेंगे।
कौन क्या क्या नाम है उनके? नाम क्या क्या है?
ना मनोज मनोज ठेनुआ है, उनको प्रदेश सचिव युवा में बनाया गया है। अभी जो लिस्ट आई है कल, उसके जो सौरभ चौधरी है उसको जो है प्रदेश सचिव युवा में बनाया गया है हमारे प्रदेश अध्यक्ष की सहमति से, और राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत सिंह ने उस पर टिक लगाई थी कि इनको पदाधिकारी सबको बनाया जाए।
तो क्या कुछ रहेगा आपकी बात, जो चुनाव जो है भाजपा के साथ हैं आप, भाजपा का विरोध किया करते थे, कोई समय था जब सबसे ज़्यादा धुर विरोधी भाजपा का आपको कहा जाता था, आपका कहना हुआ करता था कि किसानों की विरोधी भाजपा है, किसानों की हत्या जो करने वाली वो भाजपा है, ऐसा आरएलडी कहा करती थी, लेकिन अब आरएलडी के ही साथ आप हैं, तो क्या कुछ रहेगा 2024 के चुनाव में? क्या अपनी मांगों को लेकर लड़ सकेंगे? क्या किसानों की जो मांग है उन्हें पूरा करवा पाएंगे?
ये कहने वाली बात तो ये है कि 2022 में हमारे यहाँ जो चुनाव हुआ था इगलास विधानसभा, लोकदल वर्सेज भारतीय जनता पार्टी हुआ था। उसके बाद में ये बूलहड़ी कांड हुआ था, जो लड़की जो हरिजन की लड़की थी उसको मार के गिरा दिया था, उस पर भी चौधरी जयंत सिंह ने लठ खाए थे। विधायक जो वर्तमान में विधायक हैं गुड्डू जी, उन्होंने भी वहाँ लठ खाए थे। कार्यकर्ता बहुत से थे, हम भी थे उसमें, लेकिन हमारी उम्र ज़्यादा थी, हम अलग थे, लेकिन लठ नहीं मारा पुलिस वालों ने, हम बचा दिए। लेकिन उन पर लठ खाने के बाद भी अब ये जो नया का जो हुआ है 2024 में कि संसद में हमारे चौधरी चरण सिंह जी को भारत के प्रधानमंत्री आ चुके हैं, जो भारत रत्न देकर ये बहुत ही सराहनीय कार्य किया है। दूसरा, हमारे अभी उन्होंने एक घोषणा की चौधरी जयंत सिंह ने मेरठ की रैली में, वहाँ मोदी जी भी थे, उनके सामने था 400 पार और 400 के पार गन्ना भी बिकेगा। तो अब किसानों की जो भी मांगे हैं वो सारी पूरी होंगी। इन्हीं जो है उनको आगे काम करते हुए, किसानों के हित में काम करते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत सिंह ने अपना जो निर्णय लिया है वो सही लिया है।
क्या कहेंगे, लंबे समय से आप जो है आरएलडी में जुड़े रहे, दुर्विरोधी कहे जाते थे, लेकिन अब क्या रहेगा चुनाव में?
नहीं, चुनाव तो हम भाजपा से मिलकर लड़ रहे हैं। मुद्दे हमारे हटे नहीं हैं, जो हमारे मुद्दे थे आज भी बरकरार हैं। माननीय जयंत चौधरी जी किसानों, युवाओं, नौजवानों, अल्पसंख्यकों, इन सारे मुद्दों को लेके आगे बढ़ रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, हम भाजपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, ईमानदारी से लड़ रहे हैं। हम 80 सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हमें दो सीट मिली हैं तो हम दो पे ही मान रहे हो। हम 80 सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं और 80 सीटें भारी बहुमत से जीते।
समाजवादी पार्टी को लेकर क्या कहेंगे? समाजवादी पार्टी भी जीत के दावे कर रही है, तो क्या लग रहा है आपकी बात?
जब जब समाजवादी पार्टी की सरकार प्रदेश में आई है, गुंडागिर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ी है और उस गुंडागिर्दी से पीछा छुड़ाने के लिए आज जनता भाजपा और राष्ट्रीय लोकदल के साथ है। उन पर कोई मुद्दा ऐसा नहीं है जिसके आधार पर वो चुनाव लड़ें। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तो उनकी कोई रैली करने की हिम्मत नहीं हो रही कि वो कहीं रैली भी कर लें।
ये बताइए, लंबे समय से आप जुड़े हुए हैं, तो किस तरीके से देखते हैं पहले की राजनीति और अब की राजनीति में क्या पद रहा था, कौन कौन से पद पर आप आसीन रहे थे?
मुझ पर मैं जिलाध्यक्ष रहा, अलीगढ़ हाथरस जब एक ही जनपद था, उसके बाद मुझे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का महासचिव बनाया, उसके बाद मुझे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का उपाध्यक्ष बनाया, फिर मुझे राष्ट्रीय लोकदल उत्तर प्रदेश का सचिव बनाया, उसके बाद महासचिव बनाया और मैं बदायूं, आगरा, फिरोजाबाद का प्रभारी भी रहा हूँ। आज मेरे पास कोई पद नहीं है, मैंने मना कर दिया था आदरणीय चौधरी साहब से कि मेरी अब उम्र ज़्यादा है और लोगों को मौका मिलना चाहिए, इसलिए मैंने कोई पद लिया।
तो पहले की राजनीति और अब की राजनीति कितना फर्क?
पहले की राजनीति अब की राजनीति से अंतर है। आज पैसे की राजनीति हो गई है, बाहुबलियों की राजनीति हो गई है, पहले ऐसा नहीं हुआ करता।
क्या कहेंगे आप, युवा हैं, समाजवादी पार्टी युवाओं को आगे लाने की बात करती थी, क्या आरएलडी में ये सारी चीजें हो रही हैं?
देखिए, राष्ट्रीय लोकदल में के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो भी युवा हैं और युवाओं को मजबूती के साथ आगे बढ़ाने और युवाओं को जगह देने, युवाओं को आगे लाने का काम वो कर रहे हैं। और हमारा गठबंधन समाजवादी पार्टी के साथ पहले था, लेकिन किन्हीं कारणों से गठबंधन जो है हमारे आदरणीय नेताजी ने, चौधरी जयंत सिंह जी ने तोड़ दिया है। अब क्या कारण रही है तो वही जानते हैं, लेकिन हम ये जानते हैं कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जो भी फैसला लिया है वो सोच समझकर और सराहनीय फैसला है, हम उसके साथ हैं।
तो क्या कहेंगे, आपको कौन सा पद मिला है और क्या कहना चाहेंगे, क्या रणनीति रहेगी 2024 में?
मैं प्रदेश कार्यकारिणी युवा रालोद में सदस्य मनोनीत किया गया हूँ हाल ही में, और जो भी मुझे जिम्मेदारी मिली है मैं उसका ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा के साथ निर्वहन करूँगा। और इस चुनाव में हम NDA के साथ हैं, गठबंधन धर्म हम निभाएंगे, बूथ तक अपनी पार्टी को मजबूत करेंगे, युवाओं को जोड़ेंगे।
क्या लग रहा है अब की बार 2024 के चुनाव में भाजपा और आरएलडी का कितना प्रभाव देखने को मिलेगा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में?
जहाँ तक उम्मीद है पूरा ही मिलेगा हम लोगों को। अस्सी सीटों पर लड़ रहे हैं, अस्सी सीटें हमारी पार होंगी। दोनों का मिलजुल करके प्रोग्राम बहुत सही चल रहा है। ऐसी कोई भी बात नहीं है। जयंत चौधरी जी ने भी हमारे ने कह दिया है, हमारे NDA ने भी कहा है और अपना संघर्ष है और NDA पार हो जाएगी।
चुनाव प्रचार की अगर बात कही जाए तो चुनाव प्रचार जैसे ही आ रहे हैं, जा रहे हैं, नज़दीक आते आ रहे हैं, आरएलडी को भाजपा वाले सम्मिलित नहीं कर रहे हैं। ज़्यादातर ऐसी जगहों पर देखने को मिल रहा है, खुद ही चुनाव लड़ रहे हैं। आरएलडी के लोगों का मानना है या फिर कहना है, वो तो तैयार हैं, दमखम के साथ चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन भाजपा उन्हें ले नहीं जा रही है, मतलब बुला नहीं रही है। ऐसा तो क्या लग रहा है, ऐसा क्यों?
ऐसा इतना तो कुछ नहीं है, लेकिन आपस में सामंजस्य बिठाया जा रहा है और बैठ जाएगा हमारा। ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी कहीं पर भी।
तो क्या कहना चाहेंगे, चुनाव नज़दीक है, किस तरीके की तैयारियाँ हैं और किस तरीके का चुनाव रहने वाला है?
पूरी तैयारी है, बीजेपी के साथ पूरे तन मन धन से लगे हुए हैं और यहाँ से आरएलडी से गठबंधन होने के बाद बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं बड़ी बढ़त बनाए हुए हैं और करीब तीन चार लाख वोटों से जीतेंगे और पूरी <clears throat> आरएलडी तन मन धन से लगी हुई है। चौधरी साहब के आदेश का पालन कर रहे हैं। जो चौधरी साहब ने कहा है कि तन मन धन से लड़ाना है पूरी अस्सी सीटों पर और खासकर धनगर समाज पूरी तरह से बीजेपी के साथ है।
ये बताइए, जैसे धनगर समाज से आते हैं आप, आप विधानसभा चुनाव भी लड़ चुके हैं, तो क्या लग रहा है धनगर समाज जो अब की बार भाजपा को कितना समर्थन करेगा?
हाथरस लोकसभा पे आरएलडी से जुड़ा हुआ था धनगर, अब पूरी तरह से बीजेपी के साथ है और बड़ी जीत होगी, ढाई तीन चार लाख वोटों से जीतेंगे, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है।
तो क्या लग रहा है चुनाव जैसे तरीके से लगातार करीब आ रहा है, तो चुनाव में जो है किस तरीके का सहयोग निभाएगा धनगर समाज?
पूरी तरह से तन मन धन से पूरी तरह से रहेंगे। हम गाँवों में जाते हैं, हमारी टीम पूरी पूरी तरह से धनगर समाज बीजेपी के साथ है, अच्छी जीत होगी।
क्या नाम है आपका और क्या पद मिला है आपको और क्या कहना चाहेंगे आरएलडी के बारे में?
जी, मेरा नाम सौरभ सिंह एडवोकेट, गांव तेहरा, और मेरे को जो पद मिला है अभी वो प्रदेश सचिव का मिला है अलीगढ़ ज़िले से।
तो क्या कहना चाहेंगे, किस तरीके की रणनीति रहेगी? प्रदेश सचिव मनोनीत किए गए हैं आप, तो क्या कहना चाहेंगे?
रणनीति ये रहेगी कि आज जो हमारा अभी गठबंधन हुआ है NDA से, उसे हम ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करने की कोशिश करें। और जो गठबंधन हुआ है वो हमारा इन समझौतों पर हुआ है कि जो हमारे किसान, मजदूर, जो युवा परेशान हैं, उनको लेकर कुछ अच्छा सोचे भाजपा गठबंधन। और जो हमारे युवा इस टाइम जो ज़्यादा बेरोजगार हैं, परेशान हैं महंगाई से, उनके बारे में आगे हम अपने गठबंधन को लेकर चलें।
तो क्या कहना चाहेंगे, पहले की राजनीति युवाओं के लिए कैसी थी और अब की राजनीति जो आरएलडी के लिए कैसी नजर आ रही है?
आरएलडी जो है वो वाकई में जयंत सिंह जी के नेतृत्व में युवा की पार्टी है और हमेशा से ही गरीब मजदूर और किसानों के लिए सोचती रही है। और अब जो गठबंधन हुआ है उसमें भी हम अपने मुद्दों को लेकर समझौता नहीं करेंगे और चाहेंगे कि हमारे किसानों का, मजदूरों का कहीं भी कोई गलत ना हो, हम यही चाहेंगे।
आरएलडी के तमाम पदाधिकारी मेरे साथ जुड़े हुए थे, उनके द्वारा साफ तौर पर कहा गया है 2024 का जो लोकसभा चुनाव चल रहा है उसमें आरएलडी के जो पुराने वादे थे जिनको लेकर आरएलडी संघर्ष करती रहती थी, भाजपा में आने के बाद वो संघर्ष जारी रहेंगे, वो मुद्दे बरकरार रहेंगे। किसानों के हितों की बात करने के लिए आरएलडी पहले भी किसानों के लिए संघर्ष किया करती थी, आगे आने वाले समय में भी किसानों के लिए संघर्ष करेगी। जयंत चौधरी का भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन होने के बाद उम्मीदें किसानों की बरकरार रहेंगी। ABPLIVE से खालिक अंसारी, अलीगढ़।